नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Maha IndraJal में। दोस्तों, आज 5 नवंबर सोमवार का दिन है, धनतेरस का पर्व है आज। और दोस्तों, आज लोगों ने जमकर खरीदारी करी है और माता महालक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए विधिवत उनकी पूजा आराधना करी है। दोस्तों, परसों 7 नवंबर है, दिन बुधवार है और दोस्तों अमावस की रात होगी। दोस्तों, परसों बुधवार के दिन दीपावली का जब दिन होगा, दीपावली का पर्व होगा, तो दोस्तों इस पर्व पर सभी लोग माता रानी को प्रसन्न करने के लिए पूरी कोशिश करेंगे। सभी लोग चाहते हैं कि लक्ष्मी माता की कृपा उनके ऊपर हो और उनके जीवन में धन धान्य हमेशा बना रहे। लेकिन दोस्तों, कुछ ऐसी विशेष बातें हैं जो हमें मालूम होनी चाहिए। दोस्तों, सात ऐसी वस्तुएँ हैं जो हमें दीपावली से पहले या दीपावली वाले दिन किसी परिचित को, किसी मित्र को या किसी रिश्तेदार को गिफ्ट के रूप में नहीं देनी चाहिए। यदि हम गलती से इन वस्तुओं को गिफ्ट के रूप में अपने किसी मित्र को या रिश्तेदार को दे देते हैं, क्योंकि दीपावली पे या दीपावली से एक दो दिन पहले ही जो गिफ्ट लेने का प्रचलन है वो शुरू हो जाता है, लेने और देने का। तो कहीं ऐसा ना हो कि आप गलती से जो वस्तुएँ हम आपको बता रहे हैं ये आप किसी अन्य वस्तु, अन्य व्यक्ति को आप गिफ्ट के रूप में दे दें। यदि आप ऐसा करेंगे तो महालक्ष्मी आपसे रूठ जाएँगी और आपके घर की जो लक्ष्मी है वो भी दूसरों के घर में चली जाएगी। तो कौन-कौन सी वस्तुएँ हैं, आप इन बातों को नोट कर लीजिए, इन बातों को, और आप ध्यान रखिए कि आपसे गलती ना हो जाए। दोस्तों, सबसे पहली जो चीज है वो है स्टील या लोहे का सामान। कोई भी ऐसा गिफ्ट जिसमें स्टील या लोहा प्रयोग हुआ हो, ऐसा कोई भी गिफ्ट आप किसी अन्य व्यक्ति को ना दें। ऐसा करना आपके लिए शुभ नहीं रहेगा, आपको आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ सकता है भविष्य में। तो स्टील या लोहे का सामान से बनी हुई कोई भी वस्तु आप किसी को गिफ्ट ना दें। दूसरा, कपड़ा यदि आप किसी को गिफ्ट देते हैं, कोई पैंट शर्ट का कपड़ा देते हैं या कोई भी चीज आप गिफ्ट देते हैं किसी रिश्तेदार को, किसी फ्रेंड को, तो ठीक है, लेकिन जो सिल्क का कपड़ा होता है, सिल्क एक कपड़ा होता है, तो सिल्क का कपड़ा यदि आप किसी को गिफ्ट देते हैं तो आप ना दें, क्योंकि सिल्क का कपड़ा गिफ्ट देने से भी माता लक्ष्मी नाराज होती हैं और आपको जो है आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ सकता है। कोशिश यही करें कि कपड़ा ही किसी को गिफ्ट ना दें, आप इसे अवॉइड करें, कपड़ा किसी को गिफ्ट ना दें आप। दोस्तों, तीसरी चीज है लक्ष्मी माता और गणेश जी की फोटो, क्योंकि दोस्तों लक्ष्मी माता और गणेश जी का पावन पर्व है, लक्ष्मी माता का त्योहार है और इस दिन लक्ष्मी के साथ, लक्ष्मी जी के साथ साथ गणेश जी की पूजा भी होती है। तो लक्ष्मी गणेश जी की जो फोटो है या उनकी मूर्ति है वो आप किसी को गिफ्ट ना दें दीपावली वाले दिन या उससे पहले।
दोस्तों, चौथी चीज है सोना या चांदी या सोने या चांदी के आभूषण। दोस्तों, सोना या चांदी का कोई भी आभूषण, कोई भी गिफ्ट आप अपने किसी भी चित परिचित को ना दें, इस बात का आप ध्यान रखें। और दोस्तों, जो पांचवी चीज है वो है तेल और लकड़ी, ये आपको नहीं देनी। अब आप कहेंगे कि जी तेल और लकड़ी तो गिफ्ट देने की चीज ही नहीं है, तो मैं समझता हूं कि बिल्कुल तेल और लकड़ी गिफ्ट देने की चीज नहीं है, लेकिन हो सकता है किसी व्यक्ति को कोई जरूरत हो किसी चीज में, आप हो सकता है आप लकड़ी के बॉक्स में आप किसी को कुछ चीज दे दें। जो लकड़ी का बॉक्स होता है, है तो वो बॉक्स ही गिफ्ट बॉक्स है, लेकिन बना हुआ लकड़ी का है, तो वो एक लकड़ी हो गई। और ऐसे ही तेल के रूप में हो सकता है जो पूजा की जो सामग्री होती है, जैसे जो तिल का तेल होता है अक्सर पूजा में इस्तेमाल किया जाता है, तो हो सकता है किसी को जरूरत हो आपके रिश्तेदारों को या किसी मित्र को, और हो सकता है बाजार से लाकर आप उनको तिल का तेल दे दें, तो वो भी एक तरीके से आपने तिल का तेल उनको दे दिया, तेल दे दिया। तो तेल हो गया, लकड़ी हो गई, किसी भी रूप में किसी भी प्रकार से आपको नहीं देना है। ऐसा नहीं है गिफ्ट में ही देना है, किसी भी रूप में नहीं देना है। अगर किसी को जरूरत है तो भी नहीं देना है। पैसे दे दें, पैसे दे, दे दीजिए, लेकिन आपको तेल या लकड़ी नहीं देनी है, इसका आपको ध्यान रखना है। दोस्तों, छठी चीज है रुमाल। रुमाल एक ऐसी चीज है जिसका संबंध काफी हद तक लक्ष्मी से, धन से होता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार भी माना जाता है कि जो रुमाल होता है इसका संबंध धन से होता है, क्योंकि दोस्तों जहां गंदगी है, जैसे झाड़ू है, झाड़ू का संबंध लक्ष्मी से है, झाड़ू का कार्य होता है गंदगी को साफ करना। ऐसे जो रुमाल है वो हम नाक साफ करने के लिए प्रयोग करते हैं, पसीना साफ करने के, के लिए प्रयोग करते हैं, तो रुमाल का संबंध भी लक्ष्मी से है। तो रुमाल देने का मतलब है कि हम लक्ष्मी दे रहे हैं किसी को, तो रुमाल भी आपको गिफ्ट में नहीं देना है। और दोस्तों सातवीं चीज है काले रंग की कोई भी वस्तु। काले रंग की कोई भी वस्तु आपको किसी को गिफ्ट में नहीं देनी है। अब देख लें गिफ्ट देते समय कि उसमें काला रंग ना हो। गिफ्ट आप मिठाई दें या कोई भी ऐसी चीज दें जो हमने बताई है कि उसमें ये सब चीजें ना आए। तो दोस्तों इन बातों का विशेष ध्यान रखें। गिफ्ट में जो सात चीजें हमने आपको बताई हैं इनमें से कोई भी चीज आप किसी को ना दें। इससे आपकी जो आर्थिक समस्या है वो दूर होगी और लक्ष्मी माता जो है आपसे प्रसन्न रहेंगी और आपके जीवन में कभी धन का अभाव नहीं रहेगा। तो दोस्तों इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि जो हमने जानकारी आपको दी है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए आप हमारा चैनल Maha IndraJal सब्सक्राइब कर सकते हैं। और दोस्तों हमारी वीडियोस को आप लाइक करें और अपने मित्रों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ आप अधिक से अधिक शेयर जरूर करें। जय माता दी।